Hello guys, welcome to this video. और मेरा नाम है amantrivedi और आप देख रहे हैं the Hindu vocabulary presented by me Aman Trivedi. And here something about me. आशा करता हूँ आपको मेरे बारे में पता होगा। सो अगर आपने अभी तक मुझे Facebook पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिए। फॉलो करने के लिए आपको सर्च करना है त्रिवेदी अमन 25 एट त्रिवेदी एट, आप सर्च करिए @TrivediAman25, तो आपको मेरा Facebook पेज का मिल जाएगा, जहां से आप मुझे Facebook पे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने अभी तक मेरा Telegram channel join नहीं किया है, जहां पर इस वीडियो की PDF और इसके साथ ही डेली असाइनमेंट आपको मिलता है, उसके लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिए, जिसके लिए आपको सर्च करना होगा @amantrivedi on Telegram. ठीक है। So this was information about me. इसके अलावा आप सभी, मुझे पता है आप सभी लोग मुझसे काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं, काफ़ी लंबे समय से मैं इस वीडियो को नहीं कर रहा था, सो उसके लिए बहुत ही सॉरी। एक्चुअली में एक बारी आपका फ्लो टूटता है तो उसके बाद काफ़ी चीज़ें गड़बड़ हो जाती हैं, and that just happened with me. So from now onwards I will try my best to provide you these videos daily. मैं आपको बता देता हूँ पहले ही मंडे टू सैटरडे आपके ये वीडियोज़ आएंगे, मंडे टू सैटरडे, ठीक है। मंडे टू सैटरडे आपका ये डेली the Hindu vocabulary का वीडियो मिलेगा। वीडियो की PDF आपको शाम तक मेरी वेबसाइट पर मिल जाएगी amantrivedi.com पर। इसके अलावा मंडे टू सैटरडे ये वीडियो आपको डेली इसी चैनल पर मिलेगा। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर वीडियो आप देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करिए अटेंडेड, ठीक है, जिससे कि मुझे पता लग सकेगा कि हाँ आप लोगों ने वीडियो देखा है। तो just comment here in the comment section और लाइक करना मत भूलिएगा, ठीक है। क्योंकि देखिए अगर आप सपोर्ट बना के रखेंगे, अगर आप कंटिन्यूसली वीडियो को सपोर्ट करते रहेंगे तो there is no way that मैं इन वीडियोज़ को स्टॉप करूँ। लेकिन अगर आप वीडियोस को सपोर्ट नहीं करेंगे, आपको लगेगा कि नहीं इतना इनफ नहीं है, then आपको मुझे मजबूरन इस वीडियोस को स्टॉप करना पड़ेगा, ठीक है। So this is all I wanted to say. इसके अलावा अगर आप मुझे Unacademy पे फॉलो करना चाहते हैं तो Unacademy प्लस को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए आपको Unacademy प्लस पर जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है। 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन है 5000 रुपये का, इस पर आप कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद आप मेरा रेफरल कोड एंटर कर सकते हैं जो कि है amantrivedi. इसको अप्लाई करेंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। उसके बाद अगर आप क्रेडिट्स को अप्लाई करेंगे तो 10% का और डिस्काउंट मिलेगा। तो उसके बाद आपको जो ये 5000 रुपये की कॉस्ट दिख रही है, 5000 से घट के 4320 मेरी हुई है। आपकी कॉस्ट और कम हो सकती है अगर आपके पास ये क्रेडिट्स ज़्यादा हुए तो, ठीक है। और मेरा रेफरल कोड डालने से सीधे सीधे 10% का डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा। तो अभी मेरे दो कोर्सेज नए शुरू हुए हैं। ये कोर्स कल ही शुरू हुआ है जो कि एक्सटेंसिव बैच है for CGL pre and mains for CGL 2019। ये बैच आपका शुरू हुआ है कल से, जिसमें मैं रीजनिंग और vocabulary पढ़ा रहा हूँ। और ये कोर्स हमारा शुरू होने वाला है 20 अगस्त से, जिसमें हम ज्योमेट्री पढ़ने वाले हैं। BA 200 MCQs of geometry हम ज्योमेट्री इस कोर्स में करने वाले हैं, ठीक है। So this was all about Unacademy. अगर आप मुझे फॉलो अभी तक नहीं किया है वहाँ पे तो फॉलो कर लीजिए। आगे बात करते हैं आज की vocabulary की और आज के वीडियो की कि क्या कुछ हमें सीखना है और कैसे हम आगे बढ़ेंगे। तो let's start this video, जिसमें हम बात करने वाले हैं आज के the hindu vocabulary के न्यूज़पेपर के वीडियो की vocabulary की। तो चलिए शुरू करते हैं। First come first and here is the first news about here यहाँ पर लिखा हुआ है abrogation of special status will open up new vistas for J&K Venkaiah Naidu. Venkaiah Naidu ने कहा है कि जो स्पेशल स्टेटस का एब्रोगेशन है, एब्रोगेशन मतलब उसको जो नल एंड वाइड किया गया है, ख़त्म किया गया है, इससे जम्मू कश्मीर में नए विस्टास खुलेंगे। तो अब जानते हैं दो वर्ड्स हमें मिलते हैं, एक है एब्रोगेट और एक है विस्टा। तो दोनों का ही मीनिंग जानेंगे और दोनों से रिलेटेड जितने भी सिनोनिम्स हैं उनको हम देखेंगे। अब्रोगेशन देखो क्या होता है, अब्रोगेशन होता है आपका नाउन, और ये बनता किससे है, बनता है आपका वर्ब से जो कि है अब्रोगेट। तो अब्रोगेट वर्ब से अब्रोगेशन नाउन बनती है। मीनिंग हो जाता है to officially end a law and agreement etcetera. एक किसी लॉ को या फिर किसी एग्रीमेंट को ऑफिशियली एंड करने के लिए ये आपका वर्ड बनता है। जैसे कि 370 को भारत सरकार ने ख़त्म किया, तो एब्रोगेशन ऑफ स्पेशल स्टेटस यानी कि जो स्पेशल स्टेटस है ये खत्म हुआ है, एब्रोगेट हुआ है। ठीक, सिनोनिम्स क्या होते हैं इसके? सिनोनिम्स होते हैं abate, abolish, annul, avoid, cancel, disannul, dissolve, invalidate, negate, null, nullify, quash, repeal, rescind, roll back, strike down, vacate and void. ये सारे सिनोनिम्स आप इसके याद रख सकते हैं। कुछ बहुत इंपॉर्टेंट है जैसे कि abate, annul, avoid, disannul, dissolve, invalidate, negate, ये आपको जरूर याद रखने हैं। मतलब इनका होता है किसी चीज़ को ख़त्म करना, किसी चीज़ को नल एंड वाइड घोषित करना। इसमें आप नल एंड वाइड भी लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो ये तो था हमारा इसका पहला वर्ड जो कि था एब्रोगेशन। उसी सेंटेंस में दूसरा वर्ड हमारा था विस्टा। उन्होंने कहा that will open up new vistas in J&K। तो open up new vistas, vista का मतलब क्या होता है? विस्टा is a noun, कहने का मतलब हो जाता है a beautiful view of, for example of the countryside a city, यानी कि किसी भी चीज़ का बहुत ही सुंदर व्यू, वो कंट्री साइड यानी कि किसी ग्रामीण क्षेत्र का या किसी शहर का हो सकता है। तो विस्टा का मतलब एक होता है ब्यूटीफुल व्यू। यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम पैनोरमा भी इसे कह सकते हैं। इसके अलावा विस्टा का दूसरा मीनिंग क्या होता है जो कि यहाँ पर है, क्योंकि यहाँ पर तो वो ब्यूटीफुल दृश्यों की तो बात कर नहीं रहे, वो तो ऑलरेडी हैं, तो वो ओपन क्या होंगे। तो वहाँ यहाँ पर जो वो बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं कि a range of things that might happen in the future या फिर प्रॉस्पेक्ट्स, यानी कि जो यहाँ पर विस्टा का मीनिंग है वो ये है कि इससे a range of new things होने वाली हैं आपके J&K में, a range of new prospects open हो सकते हैं, range of things that might happen in the future जो भविष्य में हो सकते हैं, उन्हें हम कहते हैं विस्टा। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे मैंने कहा this new job could open up whole new vistas for her, यानी कि ये जो नई जॉब है उसके लिए नए प्रॉस्पेक्ट्स, नई राहें, नई दिशाएं खोल सकते हैं। तो वही मीनिंग यहाँ पर भी हो जाता है कि ये जो अब्रोगेशन है स्पेशल स्टेटस का, इससे जम्मू कश्मीर में नए रास्ते, विकास के नए रास्ते खुलेंगे, ये वो कह रहे थे विस्टा का।
अगला यहाँ पर लिखा हुआ है P Chidambaram endorses Modi's call for smaller families. तो एंडोर्सेज यानी कि उन्होंने क्या किया है, सपोर्ट किया है, उन्होंने कहा है कि ये सही है। तो एंडोर्स का मतलब क्या होता है, एंडोर्स is a verb, कहने का मीनिंग हो जाता है टू पब्लिकली और officially say that you support और अप्रूव ऑफ समवन और समथिंग, यानी कि पब्लिकली या ऑफिशियली इस बात को स्वीकारना कि आप इस बात को सपोर्ट करते हैं या आप इससे सहमति रखते हैं, इसे कहते हैं एंडोर्स करना। तो पी चिदम्बरम ने उनकी इस बात के लिए कहा है कि ही एंडोर्सेज this thing. Synonyms आएंगे आपके एडवोकेट, बैक, सपोर्ट या फिर पैट्रोनाइज, यानी कि किसी चीज़ को सपोर्ट करना, किसी चीज़ को बैक करना, पैट्रोनाइज करना, उसी सेंस में आता है एंडोर्स करना। ठीक, अगला वर्ड देखो हम लिखते हैं यहाँ पर लिखता है end of special status is an internal matter says India, यानी कि भारत सरकार ने कहा है कि स्पेशल स्टेटस को खत्म करना भारत सरकार का इंटरनल मैटर है, आंतरिक मामला है, इसका बाहर से कुछ लेना देना नहीं है। ठीक है, यहां पर कहते हैं reiterating that issue around article 370। तो रीइटरेटिंग का मतलब क्या हो जाता है, पुनः कहना, दोबारा से किसी बात को कहना। इटरेट करने का मतलब कहना और रीइटरेट का मतलब दोबारा से कहना, उसे सेंस में आता है ये रीइटरेटिंग। अगला वर्ड हम देखिए यहां पर देखते हैं कि SC counsels patience over J&K, यानी कि एससी काउंसिल क्या है। काउंसिल करने का मतलब होता है क्या, काउंसिल देखिए वर्ब भी होता है, काउंसिल नाउन भी होता है। मीनिंग होता है to listen to and give support और एडवाइस टू समबडी। जैसे कि यहां पर इसका मीनिंग है कि किसी को कुछ एडवाइस देना किसी कार्य के लिए। तो जो पेटिशनर था उनसे एससी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जम्मू कश्मीर पर आप पेशेंस रखिए, आपको ये सलाह दी है उनको कि वो पेशेंस रखें, आप थोड़ा दिन का सब्र रखें। तो काउंसिल मतलब होता है एडवाइस करना किसी को। फॉर एग्जाम्पल कहते हैं give a little time for the situation to ease, Chief Justice of India tells petitioner. Chief Justice of India ने पेटिशनर से कहा कि आप थोड़ा सा आप सब्र रखिए, चीजें बेहतर होंगी। Protesters clash with police in Srinagar, यानी कि श्रीनगर से थोड़ी बहुत झड़प हुई है। यहां लिखते हैं no respite, Kashmiris offer Friday prayers amid the continuing restrictions in Srinagar. तो एमिड का मतलब होता है के दौरान, के बीच में, यानी कि रेस्ट्रिक्शंस के बीच में, के दौरान फ्राइडे को यहाँ पर जो कश्मीरी हैं उन्होंने नमाज अदा की। रेस्पाइट का मीनिंग क्या होता है? रेस्पाइट का मतलब होता है, रेस्पाइट is a noun, कहने का अर्थ होता है a short break और escape from something difficult और अनप्लीजेंट। किसी चीज से, किसी अनप्लीजेंट या किसी डिफिकल्ट चीज से एक शॉर्ट ब्रेक, एक छोटा सी राहत मिलना। तो जो रेस्पाइट का मतलब होता है राहत मिलना। तो यहाँ पर जो ये मतलब है वो यही है कि नो रेस्पाइट, यानी कि पिटिशनर को, जो कश्मीरी हैं उन्हें कोई राहत नहीं मिली इस पिटिशन से। तो रेस्पाइट का मतलब होता है राहत।
ठीक है, तो अ शॉर्ट ब्रेक और escape from something difficult और unpleasant is called respite. Example के तौर पे हो जाएगा reprieve, succour, solace and breather. क्या अर्थ होगा? Reprieve, succour, solace and breather is called respite. Got it? तो रेस्पाइट का अर्थ हो जाता है रेस्पाइट शॉर्ट ब्रेक और escape from something difficult और अनप्लीजेंट। अर्थ हो जाएगा रिप्रीव, सकर, सोलेस, ब्रीदर, यानी कि किसी चीज से राहत मिलने के सेंस में आता है। ठीक है, आगे देखिए यहां पर लिखते हैं, यहां पर उन्होंने लिखा है Supreme Court on Friday called for patience over the situation in Jammu and Kashmir while hearing a petition by Anuradha Bhasin, executive editor of Kashmir Times. तो उन्होंने challenging the lockdown and media restriction imposed by the centre across the valley. तो सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कॉल फॉर किया है। कॉल फॉर का मतलब क्या होता है? कॉल फॉर का मतलब होता है टू नीड समथिंग, किसी चीज की आवश्यकता होना या पब्लिकली किसी चीज के लिए कहना कि आपको ऐसा करना चाहिए। So they called for the immediate release for the hostages, यानी कि उन्होंने ऐसा डिमांड किया, पब्लिकली डिमांड करना किसी चीज को, उस सेंस में आता है। The opposition has called for him to resign, यानी कि अपोजिशन ने डिमांड किया है कि उन्हें रिजाइन दे देना चाहिए, अपना इस्तीफा दे देना चाहिए। आगे देखिए यहाँ लिखते हैं US law maker Rashida Tlaib rejects Israel offer to visit West Bank, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया है। Ravi Shastri retained as head coach of Indian cricket team. Retain का मतलब होता है जैसी स्थिति में है उसी स्थिति में बने रहना, यानी कि उनको रखना। तो रवि शास्त्री भारत के कोच बने रहेंगे। आगे यहाँ पर लिखते हैं Chhattisgarh CM to double quota on for OBC. यहाँ लिखते हैं मानसून स्पेशल, यहाँ लिखते हैं twin harvest. Twin harvest, a farmer catching with his field during a break in the rain on the outskirts of Guwahati on Friday. So why it is written twin harvest? Twin मतलब दुगना आपका हार्वेस्ट हो रहा है। कैसे? क्योंकि यहाँ पर उनकी फसल तो खड़ी ही है इस फील्ड में, साथ ही साथ ये जो फार्मर है यहाँ पे इस पानी से मछली पकड़ रहा है, तो एक तरीके से डबल हार्वेस्ट हो रहा है इस सेंस, इसलिए यहाँ पर इन्होंने ट्विन हार्वेस्ट इसको लिखा है। इसके अलावा ये लिखते हैं आउटस्कर्ट्स। तो आउटस्कर्ट्स का मतलब क्या होता है? आउटस्कर्ट्स होता है नाउन, इसका मतलब होता है the parts of a town और city that are furthest from the centre, यानी कि यहाँ पे फार्देस्ट कर लो, ऐसे टाउन या फिर ऐसी जगह शहर के जो कि बहुत ही बाहरी क्षेत्र में होते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप दिल्ली में हो, तो दिल्ली में अगर आप चांदनी चौक में हो तो आप कहोगे I am in the downtown of the city. Downtown मतलब centre of a city, specially its main business area. तो एकदम एकदम शहर का दिल जिसे कहते हैं उसे कहते हैं डाउनटाउन। तो चांदनी चौक में है तो आप डाउनटाउन में हैं, और अगर आप गाजियाबाद में हैं तो यू कहाँ पर हैं, आप नोएडा में हैं तो कहाँ पे, आउटस्कर्ट्स ऑफ the city में हैं, यानी कि बहुत ही बाहरी क्षेत्र में है। तो आउटस्कर्ट्स का मतलब होता है कि एकदम बाहरी इलाका ऑफ अ सिटी। ओके, अगला देखिए यहाँ पर कहते हैं आपके यहाँ कहता है कि with an eye on the coming local body polls, with an eye on the coming local body polls. तो आई ऑन का मतलब क्या होता है? With an eye on something का मतलब होता है to be thinking about to get something और बाय समथिंग, किसी चीज को खरीदना है, किसी चीज को हासिल करने की सोचना, किसी चीज पे निगाह रखना, उस सेंस में आता है आई ऑन समथिंग। अब देखो यहाँ पर एक हमारा वर्ड आया आई, <clears throat> तो हम जैसा कि हमारे कोर्सेज, हमारी क्लासेस का पहले से भी यही रहा है किस तरीके से हम करते हैं वीडियो, उसी तरीके से कर रहे हैं। आई का से रिलेटेड idioms को देखेंगे थोड़े से हम, ठीक है। तो आई से रिलेटेड idioms जो कि एग्जाम में पूछे जा चुके हैं ऑलरेडी, मैं उन्हीं को बता रहा हूँ। An apple of somebody's eye, an apple of somebody's eye का मतलब होता है किसी की आंख का तारा होना, a person or thing that is loved more than any other, यानी कि कोई ऐसी चीज, कोई ऐसा व्यक्ति जिसको आप सबसे अधिक पसंद करते हैं, उसे कहते हैं an apple of his eye. She is the apple of her father's eye, यानी कि वो उसके फादर की आई का एप्पल है, यानी कि वो बिल्कुल ही उसके आंख का तारा है। अगले में कहता है be all eyes. Be all eyes का मतलब होता है to be watching somebody or something carefully and with a lot of interest, यानी किसी चीज को बहुत ही ध्यानपूर्वक देखना और बहुत ज्यादा इंटरेस्ट पूर्वक देखने के लिए आता है be all eyes. The kids were all eyes as he slowly unwrapped the package. जैसे जैसे उसने पैकेज खोला तो किड्स जो थे बहुत ही ध्यानपूर्वक उसे देख रहे थे। Beauty is in the eyes of beholder, तो ये जॉन कीट्स की बहुत ही फेमस कोट है। कहने का मतलब है जो सुंदरता है वो देखने वाले की आंखों में लाई करती है, यानी कि आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किसे बेहद खूबसूरत बताते हैं किसे नहीं। किसी को रेड अच्छा लगता है, किसी को व्हाइट। अगला बोलता है a bird's eye view. Bird's eye view का मतलब क्या है? बर्ड्स आई व्यू मतलब होता है कर्सरी ग्लांस, या कि ऊपर से a view from of something from high position, यानी कि बहुत ही ऊपर से किसी चीज की का व्यू ले लेना, एकदम ऊपरी निरीक्षण कर लेने के सेंस में आता है a bird's eye view. Okay, अगला कहता है catch somebody's eye. Catch somebody's eye का अर्थ क्या होता है? कैच समबडीज आई का मतलब होता है टू अट्रैक्ट समबडीज अटेंशन, किसी का अटेंशन अपनी तरफ खींचना, किसी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने के सेंस में आता है कैच समबडीज अटेंशन। आगे बोलता है कॉक एन आई और ईयर एट समथिंग और समबडी, यानी कि to cock an ear at something या फिर cock an eye at something. कहने का मतलब हो जाता है टू लुक एट और listen to somebody और something carefully and with a lot of attention, किसी के ऊपर बहुत ध्यानपूर्वक किसी बात को सुनना या देखने के सेंस में आता है to cock an eye at ear something. आगे बोलता है an eye for an eye. An eye for an eye हम इसे बोलते हैं समरी जस्टिस भी कहते हैं। कहने का मतलब हुआ एक आंख के बदले आंख लेना। तो कहते हैं गांधी जी ने कहा था an eye for an eye will make the whole world blind. अगर हम एक आंख के बदले एक आंख लेते रहेंगे तो पूरा विश्व एक दिन अंधा हो जाएगा।
आगे बोलता है have an eye for something. Have an eye for something मतलब होता है to be able to जज if things look attractive, valuable etcetera. यानी कि कोई चीज़ आपको बहुत ज़्यादा पसंद है तो उसके बारे में आपको अच्छी खासी नॉलेज भी है, उस सेंस में आता है आपका have an eye for something. यानी कि आप इस चीज़ को समझने में सक्षम हैं कि कुछ चीज़ अट्रैक्टिव लग रहा हो या वैल्यूएबल लग रहा हो, ठीक है। अगला बोलता है have eyes in the back of your head. तो ये कोट आपने अपने टीचर्स को सुना होगा, बोलते सुना होगा अपने क्लासेस में, कहते हैं मेरे पीछे भी आंखें लगी हैं। तो to have an eyes in the back of your head का मतलब हो जाता है to be aware of everything happening around you, यानी कि कुछ ऐसा जो तुम्हारे आसपास जो कुछ भी चल रहा है आप बहुत ज़्यादा अवेयर रहते हो, बहुत ज़्यादा एकदम अटेंटिव रहते हो। For example, you can't get away with anything in her class, she has eyes in the back of her head. यानी कि उसकी क्लास में आप ऐसे नहीं बच सकते हो, उनके पीछे भी आंखें लगी, यानी कि बहुत ज़्यादा वो ध्यान देते हैं चीज़ों पर, ठीक है। अगला वर्ड क्या होता है, कहता है have or got eyes like a hawk. तो have or got eyes like a hawk का मतलब हो जाता है to be able to notice और सी एवरीथिंग, यानी कि हर चीज़ को देख पाना और हर चीज़ को नोटिस कर पाने की क्षमता होने के सेंस में आता है have got eyes like a hawk. Okay, अगला कहता है have a roving eye. Have a roving eye का मतलब क्या हुआ? Have a roving आई का मीनिंग होता है to be always be looking for the chance to have a new sexual relationship, यानी कि एकदम ही बहुत ज़्यादा इस चीज़ में आप इन्वॉल्व होना और हमेशा इस तरीके के चांसेस को खोजते रहना, तो उसे कहते हैं have a roving आई। अगला कहता है in the blink of an eye या फिर in the twinkling of an eye. In the blink of an eye या फिर in the twinkling of an eye का मतलब होता है पलक झपकते ही। अर्थ हुआ वेरी क्विकली और इन अ शॉर्ट टाइम, बहुत कम समय में एकदम बहुत जल्दी से, उस सेंस में आता है in the blink of an eye या फिर in the twinkling of an eye. Okay, अगला कहता है not bat an eyelid. To not bat an eyelid का मतलब हुआ, आपको मान लीजिए मैंने कुछ बताया और अगर कुछ सरप्राइजिंग है तो ऑब्वियसली आप पलक झपकाएंगे, और अगर आप बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं शो कर रहे हैं या फिर एम्बेरसमेंट नहीं शो कर रहे, कुछ ऐसा होने पे जो कुछ जिसमें शो करना चाहिए, तो उस सेंस में आता है बहुत ही अपैथेटिक या इनडिफरेंट होने के सेंस में, ठीक है, उदासीन होना। To not have bat an eyelid यानी कि आपको कोई फर्क नहीं पड़ा किसी खबर से, किसी भी चीज से, उसे कहते हैं to not bat an eyelid. आगे कहता है with an eye for the main chance या with an eye on the main chance. Meaning होता है with the hope of using a particular situation in order to gain some advantage for yourself, यानी कि इस आशा में होना कि आप किसी सिचुएशन को, किसी परिस्थिति को अपनी एडवांटेज के लिए इस्तेमाल कर पाएंगे। तो आपका जो आंख है, आपका जो एकदम इंटरेस्ट है वो एकदम मेन चांस पे होना, यानी कि आप किसी चीज़ को हासिल करने की कोशिश कर रहे हो, उसे बोलते हैं विद एन I for या on to the main chance. Okay, so this was the These were the idioms related to eye. इतने हमने idioms बता दिए आपको आई से रिलेटेड। अब इससे ज़्यादा आई से रिलेटेड कोई अदर इडियम आपसे नहीं पूछा जा सकता। तो जितने भी idioms हमारे हो सकते थे आई से related, I have told you. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ कहते हैं prove that masjid was built over temple say Supreme Court. Supreme Court ने कहा कि ये प्रूव करिए, सिद्ध करिए कि मस्जिद को टेम्पल के ऊपर बनाया गया था। तो Council for Ayodhya deity refers to ASI excavation report. Excavation मतलब क्या होता है? एक्सकवेट करने का मतलब हो जाता है किसी चीज को निकालना। पुरातत्व विभाग के द्वारा जो एक्सकवेशन किया जाता है, जो खुदाई की जाती है, उसे कहते हैं एक्सकवेट करना। ठीक है, तो एक्सकवेशन रिपोर्ट का मतलब क्या हो जाता है? Excavation is called the activity of digging in the ground, यानी कि ठीक है, जो आप ग्राउंड वगैरह में खोदना जिससे कि आप पुरानी चीज़ों का पता लगा पाएं, that is called excavation. यहाँ कहते हैं Hindu imagery found at the site says council. Council ने कहा कि हिंदू इमेजरी फाइंड की गई है उस साइट पर। तो इमेजरी का अर्थ क्या होता है? इमेजरी के दो मतलब होते हैं। एक मतलब होता है आपका, एक तो ये नाउन है, साथ ही साथ ये अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसका प्लूरल नहीं बनाना है। ठीक है, मतलब क्या हुआ? Language that produces pictures in the minds of people reading और लिसनिंग। कोई ऐसी लैंग्वेज, जैसे मान लीजिए मैं आपसे कहूं, आप अपने आप को इमेजिन करो कि आपका सिलेक्शन हो गया है, आप इंस्पेक्टर बन गए हैं, आपने वर्दी पहन रखी है, तो ये आप जब मैं जब बोल रहा हूं तो आप अपने दिमाग में एक इमेज बना रहे हैं, this is called imagery. ठीक, इसके अलावा पिक्चर्स और फोटोग्राफ्स होता है। तो जो वो यहाँ पर कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि हिंदू इमेजरी फाइंड की गई साइट पर, काउंसिल ने ऐसा कहा है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ कहते हैं संथाल पेनाल्टी स्टॉल्स क्रिमेशन। ठीक है, संथाल पेनाल्टी जो है उसने क्रिमेशन को स्टॉल कर दिया, यानी कि रोक दिया, किसी चीज में रोक देने के सेंस में आता है। Police personnel shifting the body of Prabhati Soren for postmortem in Odisha's Mayurbhanj district. Her husband Kandra Soren is third from the left. ठीक है, तो वो यहाँ पर इसके बारे में बता रहे हैं, बाकी की न्यूज़ आप पेपर से पढ़ सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर कहते हैं no first use nuclear doctrine. Doctrine मतलब होता है principle, is not rigid, rigid मतलब inflexible which can not be changed. ठीक है, so guys this is it for this video. आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please like the video and also do comment that you attended the video. जैसा कि मैंने कहा, do comment that you attended the video. साथ ही साथ आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। इस वीडियो की जो PDF है vocabulary की, वो आपको मिलेगी amantrivedi.com पर। उसके लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर मैं उसका लिंक आपके साथ में शेयर कर दूंगा जब से ही वो PDF upload हो जाएगी। ठीक है, so this is it for this video, and also if you want to subscribe to Unacademy Plus, don't forget to use my code that is amantrivedi to get 10% discount. So और ये मेरे नए कोर्सेज शुरू हो चुके हैं हमारे।
तो this is it for this video. आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much for watching the video and हम वीडियो को कंटिन्यू रखेंगे अगर आप लोग सही सपोर्ट करेंगे तो। प्लीज़ do comment करिए, लाइक करिए और शेयर करिए वीडियो को, ठीक है। अगर आप शेयर करेंगे तो हम बेहतर ऑडियंस तक पहुंच सकेंगे और आगे इन चीज़ों को कंटिन्यू रख सकेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो। Bye bye, take care, have a good day. Thank you so much.